हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the English classroom पर। तो जैसा कि आपको पता है, हम मॉडल्स पढ़ रहे थे, ठीक है। तो मॉडल के ही सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वुड और यूज्ड टू का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं वुड। वुड सबसे पहले वुड के बारे में एक बात जान लो कि वुड का कोई निश्चित मीनिंग नहीं होता, कोई एक डेफिनेट मीन्स नहीं होता। जैसे हम कह सकते हैं कैन का मीन्स क्या होता है, सकता है, सकती है, सकते हैं, यानी कि सकना। मे का क्या होता है, सकता है, सकती है, सकते हैं, यानी कि सकना। कुड का भी होता है, ठीक है। कैन का पास्ट फॉर्म, जैसे सकता था, सकती थी, सकते थे। इसी तरह माइट का, ठीक है। शुड का चाहिए, मस्ट का चाहिए, ओट टू का चाहिए, लेकिन वुड का, वुड का ऐसा कोई निश्चित मीनिंग नहीं होता है, ठीक है। आते हैं वुड पढ़ते हैं। वुड है क्या? वुड हम यूज करते हैं मोडाल के रूप में, ठीक है, मोडाल के रूप में। तो मैंने ये बात बता दी कि वुड का कोई निश्चित अर्थ नहीं होता, इसके विभिन्न प्रयोग के अनुसार इसका अर्थ बदलता रहता है, ठीक है, यानी कि कंसिस्टेंटली इसका मीन्स जो है वो चेंज होता रहता है, ठीक है। तो जैसे हमने रूल पढ़ेंगे इसके, जो इसका फर्स्ट रूल है वो है पास्ट हैबिट को एक्सप्रेस करने में, यानी कि पास्ट टेंस में जो हमारी आदतें थी उन्हें व्यक्त करने के लिए, उन्हें एक्सप्रेस करने के लिए वुड का प्रयोग किया जाता है। कैसे करते हैं, हिंदी में सेंस क्या निकलती है, हिंदी में निक-, निकलती है यानी कि क्रिया प्लस करता था, जैसे खेला करता था, कूदा करता था, पढ़ा करते थे, ठीक है, समझे, नाचा करते थे, गाया करते थे। होगी नहीं भूतकाल की आदत बता रहे नहीं बता रहे। जैसे, अ, तुम जा रहे अपने पिताजी के साथ, ठीक है, कहीं उनके गांव में गए, अब तुम रह रहे शहर में, तो गांव में जाके पिताजी क्या बोल रहे, देखो हम यहाँ इस स्कूल में पढ़ा करते थे, यानी कि अपने भूतकाल की आदत बता रहे, ठीक है, यानी कि पास्ट की। तो ठीक है, देखते हैं एग्जाम्पल, जैसे I would keep fast on every Monday, I would keep fast on every Monday. यहाँ पे क्या है ये सब्जेक्ट, यहाँ पे क्या है वुड मोडाल के रूप में। कीप फास्ट यानी कि व्रत रखना, ऑन एवरी मंडे हर सोमवार को। इसका मीन्स होता है कि मैं हर सोमवार को व्रत रखा करता था। बता रहा नहीं भूतकाल की बात, अपनी पास्ट की बीती हुई बता रहा नहीं बता रहा। Next, he would play here for hours, इसका मीन्स हुआ कि वह घंटों तक यहाँ खेला करता था। गॉट इट। तो हुआ क्या है यहाँ पे, यहाँ पे हमने देखा कि सब्जेक्ट है और प्लस में WOULD है और प्लस में मेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म है। Subject plus would plus main verb की फ़र्स्ट फॉर्म, क्योंकि हमें पता है ये क्या है, मॉडल है, और मॉडल के बाद क्या आता है, फ़र्स्ट फॉर्म आती है। ठीक है, ठीक बन गए सेंटेंस। तो यहाँ पे मीनिंग क्या आया इसका, पहले पास्ट हैबिट को जब एक्सप्रेस किया तो इसका मीन्स आया क्रिया प्लस किया करता था, पिया करता था, सोया करता था, सोया करते थे, खेला करते थे, पढ़ा करते थे, ऐसे। नेक्स्ट देखो, प्रेजेंट टेंस में पोलाइट रिक्वेस्ट करने के लिए, यानी कि प्रेजेंट टेंस में, वर्तमान में पोलाइट रिक्वेस्ट करने के लिए, पोलाइट रिक्वेस्ट मीन्स विनम्र निवेदन, ठीक है, हाथ जोड़ गए। देखो, would you please help me, क्या तुम मेरी मदद कर दोगे। अब बताओ, वहाँ तो था क्रिया प्लस करता था, यहाँ पे क्या हो गया, कर दोगे या कर सकते हो। Would you please help me, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो, या फिर क्या तुम मेरी मदद कर दोगे, दोनों प्रकार से बोल सकते हैं हम इसको। नेक्स्ट देखो, would you please sing a song for me, क्या तुम मेरे लिए एक गाना गा दोगे। क्या है, पोलाइट रिक्वेस्ट है, क्या तुम मेरे लिए एक गाना गा दोगे। ठीक है, समझ में आ गया। हम्म, तो क्या हुआ भैया यहाँ पे, would you please help me, क्या तुम मेरी मदद कर दोगे, तो क्या बन रहा है, सिंगल इंटरोगेटिव। नेक्स्ट, अब एक रूल हमें ये देखना आज की क्लास में कि WOULD प्लस बी, अगर WOULD के साथ कहीं बी आ रहा हो, ठीक है, तो इसका मीन्स क्या हो सकता है, इसका मीन्स हो सकता है या तो होगा या होने वाला, होगा या होने वाला। WOULD बी जहाँ मिल जाते हैं दोनों तुम पढ़ोगे उनका मीन्स होगा होगा या होने वाला। देखो कैसा बदला है यहाँ पे, किया करता था, ठीक है, यानी कि वो क्या है, वर्ब, मेन वर्ब, क्रिया प्लस करता था, यहाँ पे आ गया कर दोगे या कर सकते हो, यहाँ पे आ गया होगा या होने वाला, ठीक है। इसमें मेन चीज क्या है, मेन चीज है यानी कि ये WOULD प्लस बी किसी की संभावना बताता है या किसी के होने की प्रोबेबिलिटी बताता है, यानी कि शाक्यता बताता है, ठीक है, शाक्यता बताता है, शाक्यता। जैसे देखो example, he would be a farmer, he का तो पता होगा, ही मीन्स वह, he would be a farmer, इसका मतलब है कि वह एक किसान होगा। Next, she would be my wife, she would be my wife, यानी कि संभावना है, पॉसिबिलिटी है, she would be my wife, वह मेरी पत्नी होगी या वह, या वह मेरी, मेरी पत्नी होने वाली है, ठीक है, तो WOULD बी आ रहा है ना। Next, he would be sleeping, यहाँ भी क्या है, पॉसिबिलिटी है कि वह सो रहा होगा। WOULD प्लस में रेदर, WOULD प्लस में रेदर, WOULD प्लस रेदर जहाँ कहीं मिल जाते हैं उसका मतलब होता है पसंद है या अच्छा लगेगा, या फिर चॉइस, चॉइस या प्रीफरेंस कि मैं तो यही चीज लेऊंगा, मुझे तो यो ही पसंद है, यो ही लेऊंगा मैं, ठीक है, प्रेफरेंस या चॉइस, चॉइस या प्रीफ्रेंस, प्रीफ्रेंस बोले तो प्राथमिकता, ठीक है। जैसे I would rather take tea, इस बात का मतलब ये यूं भी तो कह सके था I want T, मुझे चाय चाहिए पर नहीं, ये भी स्टाइल में बोलना भाई, I would rather take tea, ठीक है। इसका मीन्स हुआ मैं चाय लेना चाहूँगा या मैं चाय पीना चाहूँगा या मैं चाय पीना पसंद करूँगा, इन सब के मतलब क्या है, I would rather take tea. यानी कि उसने जब ये, इसने ये क्यों बोला I would rather take tea, जब इसके पास जहाँ गेस्ट बन के जा रहा वहाँ कोई आया होगा, पूछ रहा होगा कि सर, अ, ठंडा लोगे गर्म, what do you want to have, तुम क्या लेना चाहोगे, ठीक है, या क्या खाना चाहोगे, क्या पीना चाहोगे, ठीक है, अ, मिल्क और टी। तो इसने जवाब दिया होगा I would rather take tea. तो इस बात का मीन्स है कि मैं चाय पीना चाहूँगा या चाय लेना चाहूँगा या मैं चाय पीना पसंद करूँगा। समझ में आया। Next, I would rather endeavour than give up. ये सेंटेंस देखो, यहाँ पे होता क्या है, WOULD रेदर चाहूंगा, WOULD रेदर चाहूंगा, समझा, अच्छा लगेगा या पसंद करूंगा, तीनों का मीन्स WOULD रेदर। अब I would rather endeavour, endeavour means होता है प्रयत्न करना, प्रयत्न करना, एंडीवर मीन्स होता है प्रयत्न करना, then give up, then का मतलब की अपेक्षा, गिव अप मीन्स छोड़ देना, हिम्मत हार जाना, दम तोड़ लेना, नो के बस मेरे बस की नहीं अब और मैं तो थक गया पड़ गया। I would rather endeavour, मैं प्रयास करना या प्रयत्न करना पसंद क-, कर-, करूंगा, then give up यानी कि छोड़ने की अपेक्षा, यानी कि हिम्मत हारने की अपेक्षा मैं प्रयत्न करना पसंद करूंगा, समझे। तो ये थे हमारे WOULD, WOULD का कॉन्सेप्ट छोटा सा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अब, नेक्स्ट आता है हमारा used to. Use to, use to के बारे में बहुत सारी अफवाहें हैं, ठीक है, कि यो भैया क्या है, मॉडल है, एडजेक्टिव है, मेन वर्ब है, क्या है। तो भाई देखो, WOULD की तरह Used To का भी कोई निश्चित अर्थ नहीं होता। सबसे पहले तो एक बात जान लो कि इसका भी कोई मीन्स नहीं होता। जैसे ये समय समय पर अपने मीनिंग बदलता रहता है, ऐसे ही Used To समय समय पर अपने मीनिंग बदलता रहता है, ठीक है। अब हम देखेंगे कैसे Used To का प्रयोग, Used To का प्रयोग मॉडल एवं एडजेक्टिव दोनों रूप में हो सकता है, यानी कि कहीं मॉडल का काम भी करता है, ठीक है, और एडजेक्टिव का भी काम करता है। सबसे पहला देख लो, पहला पॉइंट क्या है, पास्ट हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए जो अब समाप्त हो गई हो, यानी कि कहने का मतलब है कि पास्ट हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए जो अब समाप्त हो गया, यानी कि पहले जो हम काम किया करते थे अब नहीं करते, अब हमने कुछ और काम स्टार्ट कर दिया है। ऐसे सेंटेंस के लिए, ऐसी बातें बोलने के लिए हम क्या का यूज करते हैं, यूज टू का। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल देख लो। अच्छा तो तुम लोग कह रहे हैं कि भैया ये तो इस यो और यो लाइन जानी पहचानी लग रही। हाँ भाई बिल्कुल जानी पहचानी है, बिल्कुल सेम टू सेम है कतई, ये वाली बात बिल्कुल सेम टू सेम है। आजकल ये बताया गया कि यूज टू का ये वाली बात बोलने के लिए यूज टू का प्रयोग बहुत कम होने लगा। किसका हो रहा, would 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 का यूज हो रहा बस। ठीक है, He used to study till ten P M, यानी कि वह दस बजे तक पढ़ा करता था, यानी कि पहले वो दस बजे तक पढ़ा करता था लेकिन अब नहीं पढ़ता है। ठीक है, अच्छा तो हमने यहाँ से ही हिसाब लगा लिया। जो पहला पहला रूल है पास्ट हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए, तो उस उसका रूल बनाया subject plus used to plus main verb की फर्स्ट फॉर्म। ठीक है, ये इसका रूल हो गया अफर्मेटिव। दूसरा sentence, I used to play cricket before marriage, यानी कि मैं शादी से पहले क्रिकेट खेला करता था। मैं शादी से पहले क्रिकेट खेला करता था। ठीक है, अब नहीं खेलता। He used to sing songs, वह गाना गाया करता था। वह गाने, सॉन्ग्स है ना, वह गाने गाया करता था। वह गाना, वह गाने गाया किया करता था। तो यानी कि भूतकाल की बात बता रहा, अब नहीं गाता वो गाने, तो अब क्या करें, नाउ ही डांसेस, अब वह नाचता है, समझे। Next, they used to laugh at me, वे मुझ पर हंसा करते थे, वे मुझ पर हंसा करते थे। ठीक है, they used to laugh at me comma now they encourage me, अब वे मुझे प्रोत्साहित करते हैं, मोटिवेट करते हैं। ठीक है, देखो they used to laugh at me, वे मुझ पर हंसा करते थे। Now the now they है, सॉरी इस स्पेलिंग मिस्टेक हुई, नाउ दे एनकरेज मी, अब वे मुझे प्रोत्साहित करते हैं, मोटिवेट करते हैं। ठीक है, तो देखो कितना वक्त बदल गया। तो भाई यहाँ तक तो ये वाला तो subject plus used to plus main verb की फर्स्ट फॉर्म की भाई यूज टू का रूल कहाँ होता है, पास्ट हैबिट को एक्सप्रेस करने के लिए होता है। ठीक है, ये समझ में आ गया। बिल्कुल सेम टू सेम ये वाले सेंटेंस आप वुड से, वुड प्लस मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से भी बना सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट एक स्पेशल चीज देख लो। स्पेशल चीज ये है कि एक सब्जेक्ट रखना हमको, इज एम आर यानी कि बी में से एक हेल्पिंग वर्ब रखनी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ठीक है, फिर यूज टू आ गया। <clears throat> उसके बाद मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में क्या लगा देना, I N G. ये तो हो गया इसका रूल। तो बात क्या हुई, बात यह हुई कि इसका यहाँ पे मीन्स होगा आदत या आदि हूँ या आदत है, या मैं आदि है मतलब वह आदि है या मैं आदि हूँ, यो मीन्स होगा। देखो कैसे, वैसे समझ नहीं आना कि एक, एक एग्जांपल देखो, subject plus helping verb plus use to, ठीक है, गेटिंग अप, ये देखो मेन वर्ब में क्या लगा दिया, I N G, यहाँ पे यूज टू, ठीक है, यूज टू एडजेक्टिव के रूप में आया, ठीक है। I am use to getting up early in the morning, इसका मतलब है कि मैं सुबह में जल्दी उठने का आदी हूँ, मैं सुबह में जल्दी उठने का आदी हूँ, या फिर मुझे सुबह जल्दी उठने की आदत है। कुछ कुछ बात समझ में आई, मैं सुबह जल्दी उठने का आदी हूँ या मुझे सुबह जल्दी उठने की आदत है। ऐ-, ऐसे सेंटेंस बोलने के लिए हम इस वाले फॉर्मूले का यूज करते हैं, subject plus is am are plus use to plus main verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G. Next, he is use to playing cricket every Sunday, he is use to playing cricket every Sunday, वह प्रत्येक रविवार, वह प्रत्येक रविवार, अ, क्रिकेट खेलने का आदी है, यानी कि उसे प्रत्येक रविवार क्रिकेट खेलने की आदत है, ठीक है। एक और देख लो, दो, दो तीन बात इसकी, ये है रिवार्ड, ठीक है। मैं कहा चलो ये भी बता देते हैं, रिवार्ड है। देखो इसकी कमाल की बात, एक सेंटेंस लिखा हमने, he use to come here daily, इस बात का क्या मतलब हुआ, you subject plus use to plus main verb की फर्स्ट फॉर्म, यानी कि इसका क्या मतलब हुआ, क्रिया प्लस करता था, करते थे, करती थी, यानी कि he use to come here daily, वह और यहाँ रोज आया करता था, ठीक है। दूसरा देखो, यो अर्थ है क्या, यो पॉजिटिव सेंटेंस कौन सा है, पॉजिटिव। अब देखना हमें नेगेटिव, यानी कि negative, he use not to come here daily. मुझे बस ये बात बतानी थी, अगर इसी सेंटेंस में हमें नोट लगाना हो तो नोट की जगह कहाँ बन रही, यूज और टू के बीच में, वह यहाँ रोज नहीं आया करता था, वह यहाँ रोज नहीं आया करता था, तो नोट लगाना तो कहाँ लगा देंगे, बीच में, ठीक है। नेक्स्ट, यो जो है क्वेश्चन मार्क, इसका मतलब है single interrogative. Used he to drink when he was young, वाह क्या बात है, जब यूज्ड यानी कि यो हेल्पिंग वर्ब पहले आ रहा तो इसका मीन्स क्या हो गया यहाँ पे, क्या, single interrogative. Used he to drink when he was young, क्या वह पिया करता था, ही का मतलब वह ड्रिंक पिया करता था, यूज टू का करता था, ड्रिंक माने पीना, यानी कि पिया करता था, क्या वह पिया करता था, वहन जब ही वाज यंग, जब वह जवान था, जब वह जवान था क्या वह पिया करता था, या क्या वह पिया करता था जब वह जवान था, है नहीं कमाल का सेंटेंस। यूज्ड Used she to go to temple daily, क्या वह रोजाना मंदिर जाया करती थी? ठीक है, अब एक और देख लो भाई, यूज टू के सेंटेंस हम डिड से भी बना सकते हैं क्योंकि वो पास्ट इंडेफिनिट में भी यूज होता है। Did he use to play here, क्या वह यहाँ खेला करता था? क्या?